जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Unique Gyan में। आज हम BA 6th semester co-curricular का जो हमारा सिलेबस है उसका model paper देखेंगे। यह एक यूनिवर्सिटी में पेपर हुआ है जिसको आपको सॉल्व कराया जा रहा है, जिससे आपकी मदद होगी। क्या-क्या आ सकते हैं क्वेश्चंस आप यह जान पाएंगे, कौन से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यह जान पाएंगे और सीधे-सीधे इस प्रश्न पत्र से आपको लगभग 30 से प-, 35 प्रश्न जो है आपके पेपर में देखने को मिलता है। क्योंकि आपको जब भी मिलाकर देख लीजिए फिफ्थ सेमेस्टर तक जितनी भी आपकी Co-Curricular की कोर्सेज़ की आपकी पेपर हुए हैं, हमने जो सॉल्व कराया है, लगभग 25 क्वेश्चन जो है हर एक आपके प्रश्न पत्र में देखने को मिल जाएगा सेम सेम करके, और लगभग वही क्वेश्चंस घुमा कर पूछे जाते हैं। इसलिए आप अवश्य हर एक model paper को देख लीजिए, जिससे आपको पता लग जाए किस प्रकार के प्रश्न हमारे एग्जाम में आ रहे हैं। हमारा सिलेबस जो है communication skill and personality development B S six semester co curricular में लगा हुआ है, जिसका हमने सिलेबस भी आपको बताया है। तो चलिए इसको देखते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ये मोस्ट हंड्रेड क्वेश्चन जो हैं ऐसे ही हर एक सब्जेक्ट के आपके कराए जा रहे हैं, मतलब model paper हर एक यूनिवर्सिटी का सॉल्व कराया जा रहा है। इससे हमने पहले भी बताया, यह फ़ायदा होगा कि जिस यूनिवर्सिटी का यह पेपर है वह अपना चेक कर सकेंगे, साथ ही साथ जिसका पेपर नहीं हुआ रहेगा वह देख सकेंगे कि कैसे प्रश्न आ रहे हैं। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और यह model paper आप चाहते हैं तो टेलीग्राम चैनल आप ज्वाइन कीजिए, वहां पर सभी क्लासेस के नोट्स आपको प्रोवाइड कराए जाते हैं। वीडियो लाइक अवश्य करें। कोई भी प्रश्न आपको पूछना हो तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं। आपको पेपर देने के लिए जो भी टाइम मिले उसमें सबसे पहले महत्वपूर्ण निर्देशों को आप पढ़ लिया करिए अवश्य। चलिए देखते हैं हमारा पहला प्रश्न क्या है। हिंदी और अंग्रेजी भाषा दोनों में दिया है, हम आपको हिंदी में बताएंगे, क्योंकि अगर हम हिंदी इंग्लिश दोनों क्वेश्चंस को पढ़ के आपको दोनों के आंसर्स ऑप्शंस बता के अगर आंसर बताएंगे तो टाइम बहुत ज़्यादा लग जाएगा और आपको जैसे कि हिंदी वालों को हिंदी में जानना रहेगा और उसमें मिक्स हो जाएगा तो अच्छा नहीं रहेगा। तो चलिए देखते हैं, आप अगर इंग्लिश मीडियम से हैं तो आप बगल में जो यहाँ पर आंसर बताया जा रहा है उसको मिलाकर देखते चलिए। तो पहला प्रश्न है, वह व्यक्ति जो इमारतों और सड़कों के लिए तथा रेलवे लाइन बिछाने के लिए पत्थर खोदता है उसे क्या कहते हैं? ऑप्शन है आपके खदान कर्मी, खनिक, रेड इंडियनों की एक जाति और दोनों बी एंड सी। इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा? खदान कर्मी जो होता है वह कहलाता है जो कि पत्थर खोदता है। पहला प्रश्न हो गया आपका। दूसरा प्रश्न है, व्यक्तित्व क्या है? व्यक्तित्व किसे कहते हैं? व्यक्तित्व वह है जो लक्षण, व्यवहार और विशेषताओं का एक संयोजन जो किसी व्यक्ति को परिभाषित करता है वह कहलाता है व्यक्तित्व। तीसरा प्रश्न हमारा है, व्यक्तिगत संवारने से क्या तात्पर्य है? व्यक्तिगत संवारने से आपका तात्पर्य है सामाजिक कौशल से। चौथा प्रश्न देखेंगे हम। चौथा प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन से अच्छे व्यक्तिगत सौंदर्य का उदाहरण है? चौथे प्रश्न में कौन सा व्यक्तिगत सौंदर्य का उदाहरण है? वह है हमारा अच्छी स्वच्छता आदतें अपनाना, साफ और अच्छी तरह से फिट कपड़े पहनना और साफ सुथरा दिखना, यह हमारे अच्छे व्यक्तिगत सौंदर्य का उदाहरण होता है। पांचवा प्रश्न हमारा है, व्यक्तिगत सौंदर्य में शारीरिक भाषा क्या भूमिका निभाती है? व्यक्तिगत सौंदर्य में यह शारीरिक भाषा जो है वह क्या भूमिका निभाती है? यह आत्मविश्वास और खुलेपन को व्यक्त करके अच्छी सुंदरता का पूरक हो सकता है। अगला प्रश्न हमारा है, छठा प्रश्न, साक्षात्कार की तैयारी का क्या उद्देश्य होता है? साक्षात्कार की तैयारी का उद्देश्य की बात करें तो इसका उद्देश्य होता है कंपनी और स्थिति को समझना और प्रासंगिक प्रतिक्रियाएं तैयार करना। अगला प्रश्न देखेंगे, सातवां प्रश्न हमारा है, आप सामान्य साक्षात्कार प्रश्नों को तैयारी कैसे कर सकते हैं? मतलब सामान्य साक्षात्कार की तैयारी जो प्रश्न है उनकी तैयारी कैसे कर सकते हैं? अपनी ताकत, कमजोरियों, अनुभवों और उपलब्धियों को समझकर हम तैयारी प्रश्नों का कर सकते हैं। अगला प्रश्न है, समूह चर्चा के दौरान आपको क्या करने से बचना चाहिए? समूह चर्चा करने के दौरान हमको रचनात्मक प्रतिक्रिया दिए बिना दूसरे के विचारों को आलोचना करना से बचना चाहिए। अगला नौवां प्रश्न हमारा है, बस ध्यान से आप देखते जाइए, हर एक क्वेश्चन आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट बन जाता है। बॉडी लैंग्वेज क्या है? बॉडी लैंग्वेज इशारों, चेहरों के भाव और मुद्रा के माध्यम से गैर मौखिक संचार कहलाता है। अगला प्रश्न हमारा दसवां प्रश्न है, मुस्कुराने से बातचीत पर सकारात्मक प्रभाव कैसे पड़ सकता है? मुस्कुराने से कैसे पड़ सकता है? यह एक मैत्रीपूर्ण और स्वागत योग्य माहौल बना सकता है। जब आप मुस्कुरा कर किसी से बातचीत करते हैं तो आपके और जिससे बात कर रहे हैं उनके बीच में एक मैत्रीपूर्ण और स्वागत योग्य माहौल को बना सकता है। अगला प्रश्न हमारा इलेवेंथ क्वेश्चन है, संचार में सीधे नज़र मिलाकर संप्रेषण करने का क्या अर्थ है? संचार में सीधे जो है नज़र मिलाकर संप्रेषण करने का अर्थ है कि आत्मविश्वास आपके अंदर है, ईमानदारी और सावधानी, यह तीनों आपके अंदर है, इसलिए आप कॉन्फिडेंस होकर, कॉन्फिडेंट होकर आप उनसे बातें कर रहे हैं नज़र से नज़र मिलाकर। अगला प्रश्न है, संचार प्रक्रिया का क्या उद्देश्य है? व्यक्तियों या समूहों के बीच जानकारी और विचारों को संप्रेषित करना संचार प्रक्रिया का प्रमुख उद्देश्य माना जाता है। अगला प्रश्न हमारा है, निम्नलिखित में से कौन सा गैर मौखिक संचार का उदाहरण है? गैर मौखिक संचार का उदाहरण क्या है? हाथ के इशारों का उपयोग करना जो है वह गैर मौखिक संचार का उदाहरण है। अगला प्रश्न देखेंगे, फोर्टीन्थ क्वेश्चन हमारा, संचार में स्पष्टता का क्या महत्व है? संचार में स्पष्टता का महत्व है, यह समझ को बढ़ाता है और भ्रम को कम करता है। जब हम किसी चीज़ को अच्छे से स्पष्ट करके किसी को बता देते हैं तो वह समझने में मदद करता है और भ्रम जो उनके अंदर होता है वो उसको मिटा देता है। सक्रिय श्रवण क्या है? सक्रिय श्रवण वह है जो वक्ता पर पूरा ध्यान देना और संदेश को समझना और प्रतिक्रिया देना। जैसे कि कोई एक वक्ता है, वह बात कोई बोल रहा है तो उसकी बात को ध्यान से सुनना और उसको समझना और उस पर प्रतिक्रिया देना ही सक्रिय श्रवण कहलाता है।
अगला प्रश्न हमारा सोलह नंबर है, संचार में स्पष्टता क्यों महत्वपूर्ण है? संचार में महत्व जो स्पष्टता है इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि यह सुनिश्चित करने में मदद करता है कि संदेश प्राप्तकर्ता को बिना किसी अस्पष्टता के समझ में आ जाए। सत्रहवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी लिखित संचार की बाधा है? लिखित संचार की बाधा कौन सी है? व्याकरण और वर्तनी की त्रुटियाँ जो हैं वह लिखित संचार की बाधा हैं। अगला हमारा अठारहवां प्रश्न है, मौखिक संचार का उदाहरण क्या है? मौखिक संचार का उदाहरण किसी से आमने सामने बात करना है। उन्नीसवां प्रश्न देखेंगे, बिस्तर पर जाने से पहले मेकअप हटाना क्यों महत्वपूर्ण है? क्योंकि जब हम सोते हैं त्वचा को सांस लेने देने और रोम छिद्रों को बंद होने से बचाने के लिए हमें मेकअप को हटाना चाहिए, अर्थात मुंह धुल के हमें हमेशा सोना चाहिए। अगला प्रश्न है, देखिए ये गर्ल्स के लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट हो जाता है, उनकी जानकारी भी इससे बढ़ेगी कि जब सोने लगे तो मेकअप को हटा कर वह सोएं। अगला प्रश्न हमारा है, निम्नलिखित में से कौन सा कारक व्यक्तित्व का निर्धारक माना जाता है? कौन सा कारक है जो व्यक्तित्व का निर्धारक माना जाता है? वह होता है पारिवारिक पालन पोषण और अनुवांशिकी। अगला प्रश्न है, बायोडाटा का उद्देश्य क्या होता है? बायोडाटा का उद्देश्य होता है किसी विशिष्ट नौकरी या कैरियर अवसर के लिए प्रासंगिक कौशल, योग्यता और अनुभव प्रदर्शित करना। अगला प्रश्न हमारा है बाईस नंबर प्रश्न, समूह चर्चा आगे बढ़नी चाहिए। समूह चर्चा कैसे आगे बढ़नी चाहिए? सत्य के साथ आगे बढ़नी चाहिए। तेईसवां प्रश्न है, समूह चर्चा में इनमें से किससे बचना चाहिए? समूह चर्चा में हमें तेजी से बोलने से बचना चाहिए। चौबीसवां प्रश्न है, समूह चर्चा में हमें क्या नहीं होना चाहिए? मतलब क्या होना चाहिए? समूह चर्चा में हमें क्या होना चाहिए? हमें व्यक्तिपरक होना चाहिए। अगला प्रश्न हमारा पच्चीसवां है, साक्षात्कार कौशल के संदर्भ में मिररिंग में क्या शामिल है? साक्षात्कार के संबंध में मिररिंग अर्थात तत्काल सलाह और समाधान प्रदान करना होता है। छब्बीसवां प्रश्न है हमारा, इनमें से कौन सा कारक सुनने के कौशल को नहीं बढ़ाता? सुनने के कारण जो है कौशल को वह कौन नहीं बढ़ाता? नकलीपन जो है हमारा वह सुनने के कौशल को नहीं बढ़ाता है। किसी भी व्यक्ति में अगर नकलीपन आ जाए तो उसके सुनने के कौशल को वो बढ़ा नहीं सकता है। अगला प्रश्न है हमारा सत्ताईसवां प्रश्न, उस स्थान का चयन कीजिए जहां कौशल प्रोफाइल में नाम और पते का उल्लेख होता है। कौशल प्रोफाइल में नाम और पते का उल्लेख कहाँ होता है? ऊपरी बाएं किनारे पर। यह most important topic, most important question आपका हो जाता है। अगला प्रश्न है, सीवी की शुरुआत में आवेदक का सारांश किसके रूप में कार्य करता है? सीवी का जो एक प्रकार से शुरुआत होता है वह किसका कार्य करता है? वह करता है सार का कार्य। अगला प्रश्न हमारा है, उनतीस नंबर, बायोडाटा में किसका उल्लेख होता है? बायोडाटा में पता, आयु और राष्ट्रीयता, इन तीनों चीज़ों का उल्लेख होता है। तीसवा प्रश्न है, समूह चर्चा में उम्मीदवार की किस क्षमता का आकलन करती है? समूह समूह चर्चा जब होता है तो उसमें जो उम्मीदवार होते हैं उनके किस क्षमता का आकलन किया जाता है? तो उनके किसी निर्दिष्ट विषय पर दूसरों से बातचीत करने की क्षमता का आकलन किया जाता है। अगला प्रश्न है इकतीस नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा बायोडाटा में प्रकट नहीं होता है? बायोडाटा में क्या नहीं प्रकट होता है? वह करियर लक्ष्य है जो प्रकट नहीं किया जाता बायोडाटा में। अगला है, समूह चर्चा में प्रारंभिक उद्देश्य क्या है? समूह चर्चा में प्रारंभिक उद्देश्य हो जाता है समूह का ध्यान आकर्षित करना। तैंतीसवां प्रश्न है, बायोडाटा और आवेदन पत्र दोनों में से कौन सा कितना कार्य करता है? जो बायोडाटा और आवेदन पत्र हैं दोनों में कौन कौन सा कार्य करता है? तो उसका हो जाएगा दो अलग अलग कार्य इन लोगों का होता है। उम्मीदवार के किस चीज़ का मूल्यांकन करने के लिए छेड़ने या तनाव वाले प्रश्न पूछे जाते हैं? उनके किस चीज़ का मूल्यांकन करने के लिए उन्हें छेड़ने और तनाव वाले प्रश्न पूछे जाते हैं? तो उनके बुद्धिलब्ध की जो है जांच करने के लिए ऐसा किया जाता है। अगला प्रश्न है, करिकुलम विटाए जो है किस भाषा का शब्द है? करिकुलम विटाए जो है वह किस भाषा का शब्द है? वह लैटिन भाषा का शब्द है। छत्तीसवां प्रश्न है, मानव मस्तिष्क के बायां भाग से क्या नियंत्रित होता है? बाएं भाग से क्या नियंत्रित होता है? मानव शरीर का जो बायां भाग होता है वह तर्क और तार्किकता को नियंत्रित करता है। आगे हम अगला प्रश्न देखेंगे, सैंतीस नंबर प्रश्न, आवेदन पत्र क्या है? वह आपकी मुख्य शक्तियों और नौकरी के लिए उपयुक्तता का विवरण करता है, वह आवेदन पत्र कहलाता है। अगला प्रश्न हमारा है, किसी साक्षात जब कोई आपको उत्तर नहीं पता हो तो आपको यह करना चाहिए, क्या करना चाहिए? स्वीकार कीजिए कि आप उत्तर नहीं जानते और उसको पूछिए। यह हमें करना चाहिए जब भी हमें कोई उत्तर ना पता हो। उनतालीसवां प्रश्न है हमारा, किसी नौकरी की रिक्ति के लिए आवेदन करने का आदर्श तरीका एक बायोडाटा जमा करना है, जो क्या होता है वह उस विशिष्ट कार्य के लिए विशेष रूप से लिखा जाता है। चालीसवां प्रश्न हमारा है, साक्षात्कार कौशल के संदर्भ में सक्रिय श्रवण का प्राथमिक उद्देश्य क्या है? सक्रिय श्रवण का प्रारंभिक उद्देश्य अर्थात प्राथमिक उद्देश्य क्या है? वक्ता को उचित रूप से समझना, व्याख्या करना और जवाब देना। इकतालीसवां प्रश्न है हमारा, साक्षात्कार कौशल के संदर्भ में गैर मौखिक संचार में क्या शामिल है? गैर मौखिक संचार में हमारा चेहरे के भाव भाव और शारीरिक भाषा के माध्यम से संचार करना। बयालीसवां प्रश्न हम देखेंगे, प्रभावी साक्षात्कार कौशल के संदर्भ में आत्म जागरूकता का क्या अर्थ है? आत्म जागरूकता का अर्थ है अपने विचारों, भावनाओं और पूर्वाग्रहों के प्रति सचेत रहना। अगला हमारा प्रश्न है तिरालीसवां प्रश्न, साक्षात्कार के दौरान चिंतनशील प्रश्नोत्तरी का उपयोग करने का उद्देश्य क्या है? साक्षात्कारदाता को उनके विचारों और भावनाओं को और अधिक जानने में मदद करना। अगला प्रश्न हमारा है चौवालीसवां प्रश्न, साक्षात्कार कौशल के संदर्भ में सहानुभूति में क्या शामिल है? सहानुभूति में क्या शामिल होता है? सहानुभूति में हमारा साक्षात्कारदाता की भावनाओं और दृष्टिकोण को समझना और साझा करना होता है। अगला प्रश्न हमारा है 45 नंबर, एक साक्षात्कार में पुष्टि का क्या महत्व होता है? पुष्टि का महत्व साक्षात्कार कर्ता के विचारों और भावनाओं को स्वीकार करना और मान्यता देना जो है वह साक्षात्कार में पुष्टि का महत्व है। अगला प्रश्न हमारा छियालीसवां है, साक्षात्कार कौशल में उचित स्वर और भाषा का मूलभूत पहलू क्या है? हमारा जो इसका प्रश्न है, साक्षात्कार कौशल में उचित स्वर और भाषा का मूलभूत पहलू क्या है? उसका मूलभूत पहलू है साक्षात्कारता के संदर्भ, संस्कृति और व्यक्तिगत प्राथमिकताओं के अनुरूप भाषा और लहजे को अपनाना। हमारा सैंतालीसवां प्रश्न है, निम्नलिखित दस्तावेजों में सबसे सुविस्तृत कौन सा है? जो हमारा यह इसमें दस्तावेज के ऑप्शन दिए गए हैं, सीवी, रिज्यूमे, बायोडाटा, इन तीनों में से सबसे सुविस्तृत कौन सा दस्तावेज है? सैंतालीसवां हमारा जो प्रश्न है इसका सही आंसर हो जाएगा बायोडाटा जो है वह सुविस्तृत दस्तावेज है। अड़तालीसवां प्रश्न है, बायोडाटा में सामान्यतः कुल कितने संपर्कों के संदर्भों दिए जाते हैं? कुल कितने संदर्भ दिए जाते हैं? दो संदर्भ दिए जाते हैं। अगला प्रश्न हमारा उनचालीसवां है, उनचासवां, निम्नलिखित में से कौन सा जिस जॉब के लिए आप इच्छुक हैं उसकी प्रकृति के अनुसार विशिष्ट रूप से सुसंगत बनाया जाता है, वह होता है सीवी। जो है आप जिस जॉब के लिए इच्छुक होते हैं उनके हिसाब से उनके सुसंगत बनाया जाता है, वह कौन सा दस्तावेज होता है? सीवी। निम्नलिखित में से कौन सा क्या एक रिज्यूमे का हिस्सा नहीं होना चाहिए? कौन सा है जो एक रिज्यूमे का हिस्सा नहीं होना चाहिए? वह है धार्मिक संबद्धता। अगला प्रश्न है, आप अपने दो भाषाओं के ज्ञान रूपी कौशल को रिज्यूमे के किस अनुभाव में शामिल करेंगे? अतिरिक्त जानकारी के अंदर हम शामिल करेंगे। रिज्यूमे शब्द किस भाषा से उत्पन्न हुआ है? रिज्यूमे शब्द जो हमारा है वह फ्रांसीसी भाषा से उत्पन्न हुआ है। अगला प्रश्न हम देखेंगे, हमारा जो तिरपन नंबर प्रश्न है, तिरपन नंबर प्रश्न की आगे बढ़ेंगे तब तक वीडियो को आप अवश्य लाइक कर दें, दोस्तों के पास शेयर करें, क्योंकि आपके लिए बहुत मेहनत से हर एक प्रश्न को सटीक रहे इसका ध्यान देते हुए वीडियो पे मॉडल पेपर आपके लाए जाते हैं, जिससे आपकी मदद भी होती है। तो कमेंट करके अवश्य बताएँ कि आपको यह जो हमारा मॉडल पेपर हमने सॉल्व कराया है कैसा लगा, और अपने दोस्तों के पास अवश्य शेयर करें। तिरपन नंबर प्रश्न है, बायोडाटा जो है वह किस भाषा का शब्द है? अंग्रेजी भाषा का शब्द है। अगला हमारा प्रश्न है, करिकुलम विटाए जो है वह किस भाषा से उत्पन्न हुआ है? करिकुलम विटाए जो है वह हमारा लातिनी अर्थात लैटिन भाषा से उत्पन्न हुआ है। अगला प्रश्न हमारा है, साक्षात्कार में खुले छोर वाले प्रश्नों की क्या भूमिका है? साक्षात्कार में खुले छोर वाले प्रश्नों की क्या भूमिका है? साक्षात्कार देने वाले से विस्तृत एवं अभिव्यक्तिपूर्ण प्रतिक्रिया को प्रोत्साहित करने की भूमिका यह उत्पन्न करता है। अगला प्रश्न छप्पनवां प्रश्न है, इनमें से कौन सा अपने सोशल मीडिया के रूप में चिन्हित नहीं है? वह है विकिपीडिया जो है वह अपने सोशल मीडिया के रूप में चिन्हित नहीं है। अगला प्रश्न हमारा है सत्तावनवां प्रश्न, अधोलिखित वक्तव्यों पर विचार कीजिए। यह जो विचार दिए गए हैं इनको हमें देखना है, फिर उसके सही हैं या गलत है उसके विषय में हमें देखना है। पहला है, सोशल मीडिया पर उस समय किसी को उत्तर देना जब आप गुस्से में हो, यह एक अच्छी चीज़ है। यह एक अच्छी चीज़ है, ये गलत बात है, ये रॉन्ग हो गया, क्योंकि हम जब गुस्से में रहें हमें किसी का भी जवाब नहीं देना चाहिए। अगला प्रश्न है, किसी दूसरे व्यक्ति को तस्वीर को अपनी प्रोफाइल पिक्चर के रूप में इस्तेमाल करना, ये भी गलत बात है, अर्थात दोनों गलत हो जाएगा। अगला प्रश्न देखेंगे अट्ठावन प्रश्न, एक समूह चर्चा में निम्नलिखित में से कौन सा गुण जो है वह महत्वपूर्ण है? भावात्मकता, स्थिरता जो है वह महत्वपूर्ण हो जाती है। अगला प्रश्न है हमारा उनसठ नंबर, अधोलिखित वक्तव्यों पर विचार कीजिए। उनसठ में हमें देखना है कि कौन सा सही है कौन सा गलत है। पहला है, एक समूह चर्चा के दौरान आक्रामक हो जाना एक अच्छी आदत है, ये गलत बात है। एक समूह चर्चा में शांत एवं तार्किक बने रहना अच्छा है, ये सही है, अर्थात केवल दूसरा सही है तो बी वाला ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है साठ नंबर, मृदु कौशल क्या है? मृदु कौशल हमारा समालोचनात्मक चिंतन, समस्या समाधान और टीम वर्क तीनों हमारा मृदु कौशल है। अगला प्रश्न हमारा इकसठ नंबर, आपके रिज्यूमे के व्यक्तिगत जानकारी अनुभाग में आपके बारे में जानकारियाँ होती हैं। कौन-कौन सी जानकारी आपके रिज्यूमे में होती है? नाम एवं संपर्क होता है। अगला प्रश्न बासठ नंबर, रिज्यूमे के संदर्भ में अधोलिखित वक्तव्यों पर विचार कीजिए। हमारा ये बासठ नंबर प्रश्न है, इसमें हमें देखना है कि कौन सा हमारा सही है। पहला हमें दिया है कार्य अनुभव की जानकारी समयबद्ध अनुक्रम में सबसे हालिया सबसे पहले ऊपर के क्रम में दी जाती है, जो कि सही बात है। अगला हमारा सारांश कथन में सामान्यतः यह जानकारी होती है कि आप उक्त जॉब के लिए कैसे उपयुक्त हैं, गलत। रिज्यूमे में मृदु कौशल शामिल है, गलत, अर्थात केवल एक सही है। अगला प्रश्न हम देखेंगे तिरसठ नंबर, अधोलिखित वक्तव्यों को हमें देखना है। तो अधोलिखित जो वक्तव्य है इनमें देखना है हमें क्या गलत है क्या सही है। पहला है सोशल मीडिया प्रोफेशनल लोगों के लिए निरर्थक है, ये गलत है। लिंक्डइन प्रोफाइल केवल प्रोफेशनल लोग नहीं रखते हैं, गलत। विद्यार्थियों को लिंक्डइन प्रोफाइल बन-, नहीं बनानी चाहिए, बनानी चाहिए, ये भी गलत है, अर्थात सभी गलत हैं। ये आपका सही राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न चौंसठ नंबर है, अधोलिखित वक्तव्यों को हमें विचार करना है, हमें इन्हें पढ़ना है और उस फिर बताना है कि कौन सा गलत है कौन सा सही है। मृदु कौशल आम कौशल होते हैं, ये सही बात है। कठोर कौशल केवल किन्हीं विशिष्ट जॉब्स के लिए निर्धारित कौशल हैं, ये भी सही है, अर्थात दोनों सही है, सी ऑप्शन सही हो जाएगा। पैंसठ नंबर प्रश्न है, एक साक्षात्कार के दौरान मौन का क्या मतलब है? मौन का मतलब है साक्षात्कार देने वाले को अपने विचार एकत्रित करने के लिए दिया जाने वाला अवसर होता है। अगला प्रश्न है छाछठ, एक साक्षात्कार के दौरान, छाछठवें का प्रश्न हमें क्या है कि एक साक्षात्कार के दौरान इन बातों को हमें पढ़ना है कि उसमें क्या-क्या करना है, हमें उसके गलत सही लगाना है। व्यक्ति को सवाल ध्यानपूर्वक सुनने चाहिए, सही बात। साक्षात्कार लेने वाले को बार-बार बाधित करना चाहिए, गलत। साक्षात्कार लेने वाले की भावभंगिमा की उपेक्षा करनी चाहिए, गलत। अर्थात केवल एक सही है, तो इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। सड़सठ नंबर प्रश्न है, साक्षात्कार के दौरान पैराफ्रेजिंग क्या होती है? पैराफ्रेजिंग साक्षात्कार देने वाले के विचारों और भावनाओं को संक्षेपित करना पैराफ्रेजिंग कहलाता है। अड़सठवां प्रश्न है, इंटरव्यू में गैर मौखिक संप्रेषण क्या है? गैर मौखिक संप्रेषण है चेहरे के हाव भाव और भंगिमाएं और शारीरिक भाषा। अगला प्रश्न उनहत्तरवां है, लिंक्ड इन व्यवहार के बारे में अधोलिखित वक्तव्यों पर विचार कीजिए। लिंक्ड इन जो व्यवहार है उसके अधोलिखित वक्तव्य जो हैं उनमें हमें बताना है सही क्या है और गलत क्या है। पहला हमारा इसमें है कि हमेशा अपने और अपनी कंपनी के बारे में ही बातें करनी चाहिए, गलत। हम उससे जुड़ जाना चाहिए, आपको ऐसे अनुरोध भेजें, गलत। और अगला प्रश्न इसमें वक्तव्य दिया है, अपनी प्रोफाइल पिक्चर के रूप में जानवरों, फूलों या किसी अन्य व्यक्ति की तस्वीर लगानी चाहिए, ये भी गलत। अर्थात सभी गलत हैं, डी ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, सभी गलत व्यवहार हैं। सत्तरवां प्रश्न है, एक अच्छे रेज्यूमे का प्राथमिक उद्देश्य क्या है? एक अच्छे रेज्यूमे को बनाने में हमें क्या सबसे पहले हमें ध्यान देना चाहिए, ये हमारा प्रश्न है सत्तर नंबर और इसका सही आंसर हो जाएगा साक्षात्कार में सफलता प्राप्त करना सबसे पहला हमारा उद्देश्य होना चाहिए। इकहत्तरवां प्रश्न है, एक अच्छे संप्रेषण में क्या बाधक है? एक अच्छे संप्रेषण में बाधक क्या होता है? अनभिप्रेत शोर, अर्थात अनभिप्रेत संकेत जो कि शोर कहलाता है वो अच्छे संप्रेषण में बाधक बन जाता है। अगला प्रश्न है, शब्दों के बिना संचार का मतलब क्या है? शब्दों के बिना जो है वह संचार का मतलब क्या हो जाता है? गैर मौखिक संचार। अगला प्रश्न है हमारा तिहत्तरवां, संदेश प्रेषित करने वाले व्यक्ति को कहा जाता है प्रेषक। अगला प्रश्न चौहत्तरवां, किस उद्देश्य का लक्ष्य संगठन के सामान्य हितों के लिए लोगों को एक साथ मिलाकर काम करने के लिए प्रेरित करती है? तो संचार उद्देश्य का लक्ष्य संगठन के सामान्य हितों के लिए लोगों को एक साथ मिलाकर काम करने के लिए प्रेरित करती है। पचहत्तरवां प्रश्न हमारा है, कि एक एक संचार जो है वह प्रेषक को प्राप्तकर्ता से जोड़ता है। क्या कौन जोड़ता है? संचार जो है एक प्रेषक को संचारकर्ता से जोड़ता है। अगला हमारा प्रश्न है जिसमें हमें देखना है कि क्या है जो पिच, तीव्रता, अवधि, स्वर शैली और गति को संदर्भित करता है, वह होता है छंद शास्त्र। अगला प्रश्न सतहत्तरवां है कि क्या पढ़ना आदर्श है और समझने में मदद करता है। कैसा पढ़ना हमें जो है वह मदद करता है? ऊंचा पढ़ना आदर्श है और समझने में हमें मदद करता है। अठहत्तरवां प्रश्न है, पढ़ने के एस क्यू थ्री आर में दूसरा चरण क्या है? सवाल करना जो है वह दूसरा चरण है। उन्यासी प्रश्न नंबर का प्रश्न है, किसी संगठन के उद्देश्यों के बीच आपस में होने वाला संचार जो है वह क्या कहलाता है? वह औपचारिक संचार कहलाता है। अगला प्रश्न अस्सी नंबर है कि प्रत्येक वाक्य के दो आवश्यक भाग होते हैं। कौन-कौन से आवश्यक भाग होते हैं? विधेय और विषय जो है वो दो आवश्यक भाग होते हैं। मौखिक संचार जो है, मौखिक संचार जो है वह प्रवाह और गति को सुनिश्चित करता है। अगला प्रश्न हमारा है बयासी नंबर, एक बायोडाटा के लिए आपके क्या जरूरी है? कौशल और उद्देश्य सभी को एक दस्तावेज में समाहित करने की आवश्यकता होती है। हम किसी विधि, हम किस विधि से यह जान सकते हैं कि प्राप्तकर्ता ने संदेश को समझ लिया है और प्राप्त कर लिया है? उसकी प्रतिक्रिया को देखकर हम जान सकते हैं कि उसे समझ में आया है या नहीं। वह वाक्य क्या है? वह वाक्य क्या है? मतलब एक वाक्य कैस क्या है, ये मिस अंडरस्टैंडिंग हो गई। वाक्य किसे कहते हैं? अर्थात शब्दों का समूह जो संपूर्ण विचार संप्रेषित करता है वह क्या कहलाता है? वाक्य कहलाता है। पचासी नंबर प्रश्न है, मौखिक संचार में आमतौर पर किस प्रकार के शब्द का प्रयोग नहीं किया जाता? मौखिक जो संचार होता है उसमें स्थानीय भाषा का प्रयोग नहीं किया जाता। अगला छियासी नंबर प्रश्न है, इनमें से किसका उपयोग संचार बाधा को दूर करने के लिए किया जाता है? एक अनुवादक का उपयोग करना जो है वह बाधा दूर करने के लिए किया जाता है। सत्तासीवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी संचार बाधा नहीं है? जो वित्तीय बाधा है वह संचार बाधा नहीं है। अट्ठासी नंबर प्रश्न है, सीधी शरीर मुद्रा क्या दर्शाती है? सीधी शरीर मुद्रा आत्मविश्वास को दर्शाती है। नवासी नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा संचार चक्र का तत्व नहीं है? वह है समय जो है संचार तक चक्र का जो है उसमें नहीं है। नब्बे नंबर प्रश्न है, दुनिया की हर चीज़ के बारे में ज्ञान प्राप्त करने का प्राथमिक कौशल है पढ़ने का कौशल जो है वह दुनिया की सभी बातों को जानने का एक प्रकार से कौशल है। इक्यानवे नंबर प्रश्न है, यह एक मनोभाषाई अनुमान लगाने वाला खेल है। कौन सा खेल है जो मनोभाषाई अनुमान लगाता है? वह है लिखना। अगला प्रश्न हमारा है, किसी लिखित पाठ को समझने का अर्थ क्या है? बानवे नंबर प्रश्न, किसी लिखित भाग को समझने, समझ बूझ कर पढ़ना और आवश्यक जानकारी निकालना, ए और बी दोनों सही हो जाएगा। अगला प्रश्न तिरानवे नंबर है, पढ़ना एक क्या है? पढ़ना हमारा क्या है? वह डीकोडिंग की प्रक्रिया है। अगला हम देखेंगे चौरानवे नंबर प्रश्न, चौरानवे नंबर प्रश्न में आंसर होगा, मुहावरा एक शब्द या वाक्यांश है जो हमें वो वह व्यक्त करने में मदद करता है जो हम कहना चाह रहे हैं। पंचानवे नंबर प्रश्न पर हम पहुंचेंगे, किसी भी श्रवण या लिखित सामग्री का संक्षिप्त रूप क्या कहलाता है? हमारा कहलाता है वह सारांश। छियानवे नंबर प्रश्न है, ग्रंथ सूची में शामिल हो सकते हैं पत्रिकाएं, पुस्तकें, ऑडियो एवं वीडियो सभी शामिल हो सकते हैं। सत्तानवे नंबर प्रश्न है, हमें जो है जानकारी और अनुभव प्राप्त करने के लिए विविध कौशल की आवश्यकता होती है। अट्ठानवे नंबर प्रश्न है हमारा, स्वर और रवैया श्रोता को अर्थ समझने में भी सहायक होते हैं। निन्यानवे नंबर प्रश्न है हमारा, निन्यानवे नंबर, सटीक का मतलब है कोई बाहरी अनावश्यक विवरण शामिल नहीं किया जाना, जबकि जो अस्पष्ट है उसका मतलब है कि सभी सार्थक और महत्वपूर्ण विवरण शामिल किए जाने चाहिए। लास्ट प्रश्न आपका है, अंग्रेजी में आपका प्रयोग जो है वह बड़ों के लिए और बराबर को संबोधित करने के लिए किया जाता है। इस प्रकार से हंड्रेड क्वेश्चन आपने देखे जो कि मोस्ट इम्पॉर्टेंट आपके लिए बन जाते हैं। बस आप ध्यान से अगर सुने होंगे तो हर एक प्रश्न आपके दिमाग में रहेगा। तो कल ही आपका पेपर है, आज आपने अगर देखा है तो बहुत ही आपके लिए लाभकारी होगा। जैसे ही प्रश्न आपके सामने आएंगे आप फटाक से आंसर लगा देंगे। इसलिए जो और model paper कराए गए हैं, अगर आप इस सब्जेक्ट के देखना चाहते हैं तो आप चैनल पर विजिट कीजिए, वहां से दिख जाएंगे। कोई भी प्रश्न हो कमेंट में पूछ लीजिए, या पीडीएफ आप चाहते हैं या किसी भी क्लास की नोट्स पीडीएफ चाहते हैं, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कीजिए। कमेंट करके हमें अपना फीडबैक अवश्य दीजिएगा। धन्यवाद, मिलते हैं अगले वीडियो में।